बहुत सुन्दर एक प्रसंद आता है एक व्यक्ति था तो उसमें बहुत सारे पचास सो लोगों के सामने एक फ्रश्न रखा भाईया ये गुबारे जो पड़े हैं ये गुबारे सब उठा के अपना नाम उस पे लिख दीजिए उस व्यक्ति ने सब गुबारों के खटा किया और एक कमरे में गुबारे इधर उधर फैला दिये और उन सब लोगों को बुले वो व्यक्ति कि आप अंदर चाहिए और अपने नाम का गुबारा लेके आईए आपके पास पांच मिनट का समय है सब लोग अंदर गए खीचतान होने लगी बहुत समय हो गया लेकिन किसी को अपना गुबारा नहीं मिला लोग भिड़ते रहे लड़ते रहे जगड़ते रहे लेकिन अपने नाम का गुबारा किसी को नहीं मिला वो व्यक्ति ने फिर से उन सब को बाहर बुलाया और बोले अब एक काम कीजिए फिर से अंदर जाए और अब जिसके नाम का गुपारा जिसको मिले वो दूसरों को दीजिए जिसके नाम का गुपारा हो उसको दे दीजिए आपको आश्य भी होगा कि पांच मिनिट का सभी भी नहीं लगा पहने चार मिनिट में सब को अपना अपना गुबारा मिल चुगा था अगर आप किसी और को देते हैं इस कहानी का सार क्या है तो आपको अपना मिल जाता है अगर किसी की खुशी को आप बाटते हैं किसी को खुशी देते हैं तो आपको अपनी खुशी मिल जाती है तो अगर आप अपनी खुशी के लिए ढूंद कर रहते हैं तो आपके हाथ में कुछ नहीं आता है अगर आप गुबारा किसी और को देते हैं तो आपको अपना गुबारा मिल जाएगा आप अपनी खुशी किसी और को दीजिए आपको अपनी खुशी मिल जाएगी ये प्रकृति का सद्धानत है ये नियम है इस नियम को हम जतना जल्दी समझेंगे न उतना अच्छा रहेगा मैं तो समझ चुका हूँ यदि इस नियम को हम समझ लेंगे तो हमसे गलत कार्य वर्दमान में नहीं हो